subscribe कीजिए Fk guru चैनल को और beal icon को भी दबा दीजिए हमारे लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। चलिए दोस्तों, हम आगे चलते हैं।
हेलो दोस्तों, आप देख रहे हो Fk guru चैनल। दोस्तों, इस चैनल को आपने subscribe नहीं किया है, जल्दी से subscribe कर लीजिए। आज हम बात करने वाले हैं इसमें बकरी का शेड कैसा हो बरसात के मौसम में, आप उसमें क्या क्या आपको केयर करना है, आइए इस सब चीज़ में हम बात करेंगे। सबसे पहले आपका अगर जहाँ शेड बना हो वहाँ अगल बगल में पानी नहीं लगा होना चाहिए कहीं भी। बरसात के मौसम में कहीं भी पानी लगा नहीं, क्योंकि उससे मच्छर मक्खी कीड़े पैदा होते हैं। उसके बाद दूसरा हो गया कि उसका आपका जो शेड बना हुआ है उसके अंदर कहीं से भी पानी ना जा पाए। अगर कहीं लीक है आप उसको रिपेयर कर सक करा ले पहले। उसके बाद अगर आपका फर्श गीला है या फिर ज़मीन जो होता है नीचे ज़मीन पे है तो उसको आप मिट्टी बरसात होने चालू होने से पहले आप मिट्टी डलवा कर हाइड कर लीजिए। और अगर गीला हो चुका है तो आप उसको कोशिश कीजिए सूखने तक उसमें बकरी को ना जाने दें, क्योंकि बकरी के फूर में उसको मिट्टी ना लगे या फिर बकरी उसके ऊपर ना बैठे, क्योंकि उसे थनैला रोग, सरद गर्म ऐसा बीमारी बकरी को हो सकता है। उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, अगर फार्म के अंदर मान लीजिए मक्खी मच्छर पैदा हो गया है तो फ्लाईवे करके एक स्प्रे आता है, आप उसको मरवा सकते हैं, और, और भी दवा आती है मेडिसिन अलग अलग कंपनी की, उसको आप मरवा सकते हैं, उससे मक्खी मच्छर अंदर में नहीं होगा। उसके बाद हो गया आपको करना क्या है कि जो भी फार्म बनवाया है थोड़ा गीला हो गया तो आप चूना दे सकते हैं उसके अंदर, क्योंकि चूना देने से ये होगा कि आपका जो मिट्टी है वो थोड़ा सा सूखेगा, आप उसको दे के उसको सुखा सकते हैं। जैसे मान लीजिए उसमें अभी जाली लगा हुआ है किनारे किनारे फार्म के अंदर, जब बारिश हो रहा है तो उसको क्या कीजिए, प्लास्टिक से या जो भी ढकते हैं उसको ढक दीजिए। जब मौसम सही हो रहा है उस टाइम उसको खोल दीजिए, क्योंकि उसके अंदर हवा जब आएगा, हवा जब आएगा तो फार्म को सूखेगा। उसके अंदर आप फैन दो तीन चार फैन जैसा भी हो, साइज के हिसाब से फार्म कितना बड़ा है उस हिसाब से आप उसके अंदर फैन भी लगा दीजिए, क्योंकि चलेगा तो उसे जो भी फर्श होगा वो सूखेगा। और कोशिश कीजिए कि बरसात के टाइम में बकरी हाइट पे बैठे, लकड़ी उकड़ी अगर कोई जुगाड़ होता है, जैसे लकड़ी उकड़ी का जो पायलट होता है उसके ऊपर बैठेगा तो बकरी को उससे क्या होगा कि ये जो भी बीमारी जो नीचे से ज़मीन के सरद गर्म या जो भी बीमारी है थनैला फनैला जो बीमारी आती है वो नहीं पकड़ेगा, इससे बकरी को बहुत ही सेफ्टी होगी। तो ये सब चीज़ आपको बकरी फार्म कर रहे हैं तो ये सब ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि बरसात के मौसम में बहुत ही ज़्यादा बीमारी पैदा होता है बकरी के लिए, और इस चीज़ पे बहुत ही ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा। खाने पीने का जो भी चीज़ है उसको भी ऊपर रखना पड़ेगा, कोई मिट्टी ना लगे, ये सब चीज़ आपको ध्यान देना है। कोई गीला उसका पैर एनी टाइम नहीं रहे। ओके दोस्तों, thank you for watching, bye bye.